नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में As Simple as ABCD। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 50 मोस्ट इंपोर्टेंट जीके के क्वेश्चन। प्रत्येक competitive exam के लिए काफी महत्वपूर्ण है। यदि आप किसी भी competitive exam की प्रिपरेशन करते हो या स्टडी करते हो, चाहे वो एसएससी हो जाए, सीजीएल हो जाए, ग्रुप डी का हो जाए, एमटीएस का हो जाए, कोई भी एग्जाम हो, ये 50 क्वेश्चन काफी इंपोर्टेंट है आपके competitive exam के लिए। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए 2 से 3 सेकंड का समय दिया जाएगा, उसके बाद आंसर बता दिया जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और एक बात और बताना चाहूंगा, यहाँ पे वीडियो के लास्ट में आप अपना स्कोर जरूर शेयर करके जाएं कि आपने 50 में से कितने का सही जवाब दिया और कितने का रॉन्ग। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बगैर समय गवाए। वीडियो का क्वेश्चन नंबर पहला देखिए, ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण किसने करवाया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे डी option जो है करेक्ट हो जाएगा, शेरशाह सूरी। और हमारा अगला क्वेश्चन है, मुंतखाब उत तवारीख पुस्तक किसने लिखी थी? इसका ए option जो है करेक्ट हो जाएगा, बदायूनी। और हमारा अगला क्वेश्चन है, गांधी जी द्वारा अजात शत्रु किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका डी option जो है करेक्ट हो जाएगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और हमारा अगला क्वेश्चन है, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इसका बी option जो है करेक्ट हो जाएगा, जोधपुर। और हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे ज़्यादा गन्ना का उत्पादन कौन सा देश करता है? तो इसका बी option जो है करेक्ट हो जाएगा, भारत। और हमारा अगला क्वेश्चन है, डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा चुका है एग्जाम में। यहाँ बी option जो है करेक्ट हो जाएगा, 1958 में। और हमारा अगला क्वेश्चन है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा का नारा किसने दिया था? अगर आप इसका आंसर जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यहाँ पे सी option जो है करेक्ट हो जाएगा, मोहम्मद इकबाल। और हमारा अगला क्वेश्चन है, गुरु डोंगमार झील भारत के किस राज्य में स्थित है?
तो यहाँ पे डी option जो है करेक्ट हो जाएगा बिल्कुल, सिक्किम। और हमारा अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला हिंसा उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका बी option जो है करेक्ट हो जाएगा 25 नवंबर। और हमारा अगला क्वेश्चन है, विदेशिया किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे बी option जो है, सी option जो है करेक्ट हो जाएगा, बिहार। और हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय नागरिक का उड्डयन जनक किसे कहा जाता है? तो यहाँ पे डी option जो है करेक्ट हो जाएगा, जहांगीर रतनजी दादा भाई टाटा। और हमारा अगला क्वेश्चन है, नितिन थिमेया किस खेल से संबंधित हैं? इसका ए option जो है करेक्ट हो जाएगा, हॉकी। और हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला थ्री डी तारामंडल कहाँ स्थित है? तो इसका ए option जो है करेक्ट हो जाएगा, मंगलौर। और हमारा अगला क्वेश्चन है, भूटान देश का राष्ट्रीय खेल क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ डी option जो है करेक्ट हो जाएगा, तीरंदाजी। और हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष अंग्रेज कौन थे? तो यहाँ पे सी option जो है करेक्ट हो जाएगा, जॉर्ज यूल। और हमारा अगला क्वेश्चन है, जॉर्ज यूल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इसका बी option जो है करेक्ट हो जाएगा, 1888 में। और हमारा अगला क्वेश्चन है, कैपिटल एंड ग्रोथ पुस्तक किसने लिखी थी? तो यहाँ पे बी option जो है करेक्ट हो जाएगा, जॉन हिक्स। और हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय मौसम विज्ञान का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है?
तो इसका बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, नई दिल्ली। और हमारा अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध के पिता का नाम क्या था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आप इसका आंसर जानते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और जो इसका आंसर है वो शुद्धोधन, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और हमारा अगला क्वेश्चन है, गांधी सागर बांध किस नदी पे बना है? तो इसका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, चंबल नदी। और हमारा अगला क्वेश्चन है, ओडिशा में स्थित सूर्य मंदिर किसने बनवाया था? तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, राजा नरसिंह देव। और हमारा अगला क्वेश्चन है, तंजानिया देश की राजधानी क्या है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, डोडोमा। और हमारा अगला क्वेश्चन है, Tata and iron steel company की स्थापना किसने की? यहाँ पे डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, जमशेदजी टाटा। और हमारा अगला क्वेश्चन है, रानी झांसी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो इसका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। और हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तो इसका बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, 1930 में। और हमारा अगला क्वेश्चन है, पारसनाथ जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर थे और उनका प्रतीक क्या था? जो उनका प्रतीक था वो था सर्प। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। और हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत सेवक समाज भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की? तो इसका बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, गोपाल कृष्ण गोखले। और हमारा अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, शरद अरविंद बोबड़े। और हमारा अगला क्वेश्चन है, नवाबों का शहर किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आप इसका आंसर जानते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। और जो इसका आंसर है वो ये है, ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, लखनऊ।
और हमारा अगला क्वेश्चन है, किस स्थान पर घोड़ों की हड्डियों के अवशेष पाए गए थे? तो यहाँ पे डी option जो है करेक्ट हो जाएगा, सुरकोटडा। और हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? तो यहाँ पे सी option जो है करेक्ट हो जाएगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल। और हमारा अगला क्वेश्चन है, एफडीआई का विस्तृत रूप क्या है? तो यहाँ पे सी option जो है करेक्ट हो जाएगा, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। और हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ पे बी option जो है करेक्ट हो जाएगा, चौदह दिसंबर। और हमारा अगला क्वेश्चन है, मीथेन का रासायनिक सूत्र क्या है? इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे बी option जो है करेक्ट हो जाएगा, सी एच फोर। और हमारा अगला क्वेश्चन है, लखवार बांध उत्तराखंड के किस नदी पे बना है? तो यहाँ पे डी option जो है करेक्ट हो जाएगा, यमुना। और हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे मीठी, सबसे बड़ी मीठी पानी की झील कौन सी है? तो यहाँ पे ए option जो है करेक्ट हो जाएगा, सुपीरियर झील। और हमारा अगला क्वेश्चन है, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो इसका बी बी option जो करेक्ट हो जाएगा, छत्तीसगढ़। और हमारा अगला क्वेश्चन है, ए पैसेज टू इंग्लैंड नामक पुस्तक किसने लिखी? इंपॉर्टेंट बुक है ये। तो इसका डी option जो है करेक्ट हो जाएगा, नीरद चंद चौधरी। और हमारा अगला क्वेश्चन है, अल अक्सा मस्जिद कहाँ पर स्थित है? आई होप कि आप इसका आंसर राइट देंगे। और जो इसका आंसर है वो है इजराइल। और हमारा अगला क्वेश्चन है, रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है? इसका सी option जो है करेक्ट हो जाएगा, राजस्थान। और हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट डे है, आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में पूछा जा चुका है।
तो इसका ए option जो है करेक्ट हो जाएगा सात अप्रैल। और हमारा अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में लोकसभा की कुल कितनी सीटें हैं? तो इसका बी option जो है यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, दस सीटें हैं लोकसभा की हरियाणा में। और हमारा अगला क्वेश्चन है, कुनीथा किस राज्य का लोक नृत्य है? तो इसका बी option जो है करेक्ट हो जाएगा, कर्नाटक। और हमारा अगला क्वेश्चन है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? इसका डी option जो है करेक्ट हो जाएगा, एस्कॉर्बिक अम्ल। और हमारा अगला क्वेश्चन है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? इंपॉर्टेंट पुरस्कार है ये, आपको पता होना चाहिए। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा साहित्य, जो सी option है वो करेक्ट हो जाएगा। और हमारा अगला क्वेश्चन है, कपिल धारा जलप्रपात भारत के किस राज्य में स्थित है? इसका ए option जो है करेक्ट हो जाएगा, मध्य प्रदेश। और हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था? तो जो इसका संस्थापक था वो था दंती दुर्ग। बी option यहाँ करेक्ट हो जाएगा। और हमारा अगला क्वेश्चन है, किस पर्वतीय स्थल को पर्वतों की रानी कहा जाता है? तो इसका बी option जो है करेक्ट हो जाएगा, मसूरी। और हमारा अगला क्वेश्चन है, दूरदर्शन से रंगीन प्रसारण कब आरंभ हुआ था? इसका ए option जो है करेक्ट हो जाएगा, उन्नीस सौ बयासी में। और हमारा अगला क्वेश्चन है, पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे सी option जो है करेक्ट हो जाएगा, हृदय। और इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होती है। तो प्लीज़ अपना स्कोर जितने भी आपने सही जवाब दिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता के जाएं। और इसी के साथ अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक करें और एक शेयर करें अपने मित्रों में। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी कुछ न्यू इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ।